Hello everyone, welcome back to my channel and welcome back to my new video. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ये बहुत ही beautiful, very simple, very easy makeup look. इसके लिए मैंने बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स भी यूज़ नहीं किए हैं और ना ही मैंने यूज़ किए हैं ज़्यादा ब्रशेस। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम एक सिंगल ब्रश यूज़ करके और दो आई शेडो यूज़ करके अचीव कर सकते हैं ये ब्यूटीफुल सा makeup लुक। तो मैंने अपना फेस makeup ऑलरेडी कर लिया है यहाँ पे। अब मैं उसके बाद अप्लाई करने लगी हूँ अपने आईलिड्स पे कंसीलर, और कंसीलर को मैं इक्वल अमाउंट में अप्लाई करूँगी, प्लस एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। ब्लेंड करना किस लिए ज़रूरी है? ब्लेंड करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप अच्छे से अपने बेस को ब्लेंड नहीं करोगे तो आपका आई शेडो जो है वो क्रीज पे अच्छे से स्टिक नहीं करेगा और या फिर केकी दिखने लगेगा और या फिर उसमें लाइंस बन जाएंगी। तो ब्लेंडिंग पे टाइम ज़रूर देना और एक क्लियर बेस बन जाएगा तो आप कोई भी आई शेडो अप्लाई करेंगे तो उसका कलर बहुत ईजिली विजिबल हो जाएगा। अगर आप बेस नहीं क्रिएट करते हैं तो उसके कलर को विजिबल कराने में आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। तो आज की वीडियो के लिए मैं जो आई शेडो यूज़ कर रही हूँ वो है colour board beauty glazed eye shadow palette, और इस आई शेडो पैलेट में से मैं यूज़ कर रही हूँ पिंक शेड। पिंक का ही मैं लाइट वर्जन लूँगी और पिंक का ही मैं डार्क वर्जन लूँगी। तो सबसे पहले हमें सिंपल सा स्टेप फॉलो करना है। अपने इनर कॉर्नर्स पे हमें लाइट पिंक कलर की आई शेडो अप्लाई करनी है और अभी हमें ब्लेंड नहीं करना, हमने बस अभी प्रोडक्ट को डिपॉजिट कराना है। अगर आप लगाते टाइम ही ब्लेंड करेंगे तो आपका प्रोडक्ट विजिबल नहीं होगा और वो बार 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 गिर जाएगा। अगर आपके आई शेडो में भी ऐसा प्रॉब्लम होता है तो पहले अच्छे से प्रोडक्ट को डिपॉजिट कीजिए और फिर उसके बाद उसे ब्लेंड कीजिए। अब जब हमारा इनर कॉर्नर वाला शेड ब्लेंड हो चुका है तब मैं अप्लाई कर रही हूँ आउटर कॉर्नर पे डार्क पिंक कलर का आई शेडो। और ये ना आप दोनों जगह पे, इनर कॉर्नर पे भी और आउटर कॉर्नर पे भी आप वी शेप बनाते हुए अप्लाई करना तो आपका आई शेडो गलत नहीं लगेगा। क्योंकि ज़्यादातर लोग यही गलती कर जाते हैं कि उनको ये नहीं पता होता कि आई की शेप कैसे बनानी है। तो या तो आप क्रीज लाइन बनाओ और फिर उसके अंदर आप अच्छे से इसे ब्लेंड करो, और अदरवाइज़ आप ये कर सकते हो कि आप इसे अप्लाई करो वी शेप में ताकि आप ज़्यादा ऊपर ना आ जाओ क्रीज लाइन के, और बाद में एक ब्लेंडिंग ब्रश लेके, जैसे कि मैंने यहाँ पे ब्लेंड कर दिया है क्रीज लाइन बनाते हुए, सेम चीज़ आप फॉलो करो और अपनी क्रीज लाइन को डिफाइन कर लो। याद रखिएगा, जैसे मेरी हुडेड आइज़ हैं, अगर आपकी भी हुडेड आइज़ हैं तो ज़्यादा ऊपर आई शेडो नहीं लेके जानी है, क्रीज लाइन के ऊपर आई शेडो नहीं जानी चाहिए। अच्छे से टाइम लेके धीरे धीरे ब्लेंड करते हुए अपनी आई शेडो को एक क्लीन लुक आपने देना है।
उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है कलर बार का काजल और मैंने काजल को ही एज अ लाइनर अप्लाई किया है। प्रॉपर तरीके से अप्लाई नहीं किया है क्योंकि जैसा कि आप अगर मुझे जानते होंगे, पहले की मेरी वीडियोस देखी होंगी, तो मुझे प्रॉपर लाइनर उतना पसंद नहीं है। आ, मैं थोड़ा सा स्मोकी या स्मज लाइनर जिसको बोलते हैं वो ज़्यादा पसंद करती हूँ, तो मैंने वही यहाँ पे किया है। हल्का सा बस मैंने काजल अप्लाई करके और उसे स्मज कर दिया है और आप देख सकते हो कि कितना प्यारा लुक आता है स्मज लाइनर का। अगर आपने अब तक ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। इसके लिए ज़्यादा स्किल्स भी नहीं चाहिए, आप इजीली कोई भी बंदा जिसने अभी अभी makeup शुरू किया है वो भी इस लाइनर का लुक अचीव कर सकता है। इसको ज़्यादा ऊपर तक मत लेके जाना वरना आपकी आई शेडो पूरी ख़राब हो जाएगी। देन उसके बाद मैंने इसे एज अ काजल भी अप्लाई कर लिया है और जिस ब्रश से मैंने काजल को ऊपर लाइनर की स्पेस पे ब्लेंड किया था, सेम ब्रश से ही मैं नीचे की लोअर लैश लाइन पे भी इसको ब्लेंड कर लूँगी। अब मैंने अप्लाई किया है थोड़ा सा शुगर का हाइलाइटर। इसे मैंने अप्लाई किया है ब्राउ बोन पे, इनर कॉर्नर्स पे, और इससे क्या होगा, इससे आपकी ब्राउ बोन्स भी विजिबल हो जाएंगी, प्लस आपके इनर कॉर्नर्स भी थोड़े हाईलाइटेड दिखेंगे, आईज थोड़ी ओपन दिखेंगी। दैट्स इट गाइज, ये था मेरा फाइनल लुक। आप किसी भी शेड के साथ ये लुक अचीव कर सकते हैं। पिंक शेड पसंद है तो पिंक, नहीं तो कोई भी कलर आप यूज़ कर सकते हैं। और सिर्फ और सिर्फ उसकी दो शेड आपको चाहिए, एक लाइट और एक डार्क। आई होप आपको ये आई लुक पसंद आया हो। अगर आपको ये आई लुक पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अब मैं मिलूंगी आपसे मेरी नेक्स्ट किसी वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय।